नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। इस वक्त की बड़ी खबर झारखंड से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर सूत्रों के हवाले से मिली जो जानकारी है उसके मुताबिक हेमंत सोरेन को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। लंबे समय से लगभग छह घंटे से हेमंत सोरेन से आज पूछताछ चल रही थी। जमीन घोटाले मामले में जो है हेमंत सोरेन से ED के द्वारा पूछताछ हो रही थी और उसके बाद जो है जो जानकारी मिल रही है कि हेमंत सोरेन को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें आपको कि झारखंड के CM Hemant Soren की ओर से ED अधिकारियों के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज की शिकायत भेजी गई। रांची पुलिस के अनुसार रांची के धुरवा थाना, जानकारी के मुताबिक एमजेएम की ओर से एससी एसटी एक्ट के तहत केस दर्ज कराया गया और उसके बाद ही जो है वो ये पूरा मामला चल रहा था। ED के द्वारा जो है वो आ, सवाल पूछे जा रहे थे हेमंत सोरेन से, लगभग छह घंटे से जो है उनसे पूछताछ हो रही थी और उसके बाद जो है जो जमीन घोटाले के मामले में है हेमंत सोरेन से पूछताछ हो रही थी और उसको लेकर पहले हेमंत सोरेन की अगर चर्चा की जाए तो कई दिनों तक हेमंत सोरेन जो है वो गायब रहे थे और जिसके बाद ये काफी चर्चा हो रही थी कि तीन दिनों से जो है झारखंड के मुख्यमंत्री गायब हैं और उसके बाद जब हेमंत सोरेन सामने आए उसके बाद यह सवाल पूछा गया कि आखिरकार आप कहाँ थे, तो उन्होंने कहा कि आपके दिल में इस तरह के जवाब जो है उन्होंने दिए थे। अब जो जानकारी मिल रही है कि हेमंत सोरेन से लगभग छह घंटे से ED के द्वारा जो है वो पूछताछ चल रही थी और उस पूछताछ के बाद जो है हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया है। बता दें आपको कि ED छह घंटे से लगातार हेमंत सोरेन से पूछताछ कर रही थी और जो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता था, लगातार जो है इस बात की चर्चा हो रही थी। छह घंटे से लगातार उनसे पूछताछ हो रही थी और उधर जो बताया जा रहा है कि हेमंत सोरेन को जो है वो उन्होंने अपने पद से इस्तीफा भी दे दिया है और इस बात की जानकारी जो है वो रांची से निकलकर सामने आ रही है। फिलहाल जो जानकारी मिल रही है कि 40 घंटे तक वो दिल्ली से अचानक जो है वो पहुंचे थे रांची और उसके बाद जो है उन्होंने उनसे लगातार जो है वो सवाल पूछे जा रहे थे ED के द्वारा। जमीन घोटाले मामले में हेमंत सोरेन जो है वो दोषी करार दिए गए थे। लगातार ED के द्वारा जो है वो सवाल पूछे जा रहे थे और उस बीच जो है वो उनके आवास पर विधायकों के भी आने का सिलसिला लगातार जारी था और तमाम विधायक जो है वो राजभवन भी पहुंचे और हेमंत सोरेन ने एक तरफ इस्तीफा दिया तो दूसरी तरफ उनकी गिरफ्तारी हो गई है। ये जानकारी जो है वो झारखंड से निकलकर सामने आ रही है और तस्वीरें जो लगातार अपडेट हो रही थी, जो बातें कही जा रही थी हेमंत सोरेन की तरफ से, जो बातें निकलकर सामने आई कि आखिरकार 40 घंटे तक वो दिल्ली में क्या कर रहे थे और उसके बाद ED के अधिकारी जो है उनके बीएमडब्ल्यू कार को ले गए, ये तमाम सवालात जो है वो खड़े हो रहे थे। जिसके बाद आज ED पहुंची और उसके बाद हेमंत सोरेन से लगभग छह घंटे तक पूछताछ हुई। उस दौरान विधायक जो है वहां पर पहुंचे, राजभवन गए और उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अगली वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि मुख्यमंत्री कौन होगा।